बात है उस समय की जब भारत में पृथ्वीराज चौहान का शासनकाल चल रहा था। उसी दौरान मंगोलिया में सन ग्यारह ईस्वी में 21 साल का एक लड़का तैमुजिन, जो आगे चलकर चंगेज खान के नाम से शासक बना था। ध्यान रखना, ये खान मुसलमान नहीं थे। कबीले के जो सरदार होते थे उनको खान कहा जाता था। ये लोग प्रकृति की पूजा किया करते थे। तो ग्यारह ईस्वी में मंगोलिया में 21 साल का एक लड़का तैमुजिन, उसकी आंखों के सामने ऐसा दृश्य था जिसके कारण वो तैमुजिन चंगेज खान बन गया। उसी की आंखों के सामने उसके 30 सैनिकों के शव पड़े हुए थे और इन 30 सैनिकों को पानी में उबालकर तड़पाकर फिर मारा गया था। और ऐसा किया किसने था? चंगेज खान का, मतलब तैमुजिन का जो रक्त बंधु था जमोका, उसने। कभी जमोका और तैमुजिन ने एक दूसरे का खून पिया था हाथ काटकर, और एक रिश्ता स्थापित किया था कि हम दोनों आज से रक्त बंधु हैं। और उस समय यह वाला जो रिश्ता होता था मंगोलिया में, ये सगे रिश्ते से भी बढ़कर होता था। तो आखिर ऐसी क्या परिस्थितियां थी जिसकी वजह से जमोका ने अपने उस रक्त बंधु के 30 सैनिकों को जिंदा पानी में उबालकर तड़पाकर मार दिया था। हालांकि मारना तो तैमुजिन को था, लेकिन उसके सैनिकों को मार दिया। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे तैमुजिन के बचपन से उस संघर्ष की, उन परिस्थितियों की जिसकी वजह से ये एक साधारण व्यक्ति जो कभी शासक नहीं बनना चाहता था और आगे चलकर ऐसा शासक बना जिसका नाम लेने मात्र से हमारे दिमाग में एक क्रूर और बर्बर शासक की इमेज पैदा होती है। आप ये भी सोच रहे होंगे कि वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने पृथ्वीराज चौहान की चर्चा क्यों की। पृथ्वीराज चौहान का चंगेज खान से कोई लिंक नहीं है। चर्चा केवल इसलिए की ताकि आप ये लिंक करें कि जब ये घटनाएं हो रही थी उस समय भारत में पृथ्वीराज चौहान का शासनकाल चल रहा था। इस वीडियो के लिए विक्रमजीत सर को स्पेशल थैंक्स, क्योंकि इस वीडियो के लिए उन्होंने मुझे इंफॉर्मेशन उपलब्ध कराई। उसी के आधार पर मैं अपना ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं। मैं raman bhardwaj, आइए शुरू करते हैं। इस वीडियो की सारी घटनाओं का केंद्र है मंगोलिया, जहां पर चंगेज खान का जन्म हुआ, वो बड़ा हुआ और यहीं से केंद्र बनाकर उसने दूर दूर तक अपना राज्य फैला लिया था। तो मंगोलिया के बारे में एक बार हम सामान्य जानकारी ले लेते हैं। वर्तमान जो मंगोलिया है, दक्षिण में इसकी सीमा लगती है चीन से, उत्तर में सीमा लगती है रशिया से। मंगोलिया में पहाड़ भी हैं, मरुस्थल भी है, घास के मैदान भी हैं। उत्तरी जो भाग है वहां पर पहाड़ और पर्वत हैं। दक्षिण में मरुस्थल है जिसको हम गोबी मरुस्थल के नाम से जानते हैं, और मरुस्थल और पहाड़ के बीच में घास के मैदान है, स्टेपी घास के मैदान। चंगेज खान के समय अलग-अलग यहां पर कबीले हुआ करते थे। ये कबीले एक दूसरे के खून के प्यासे होते थे। एक कबीला दूसरे पर हमला करता, दूसरे वाले को मौका मिलता तो वो पहले वाले पर हमला कर देता या दूसरे कबीलों पर हमला कर देता। वहां के पशुओं को लूट लिया करते थे। महिलाओं को भी पशु ही समझ, समझा जाता था। पशुओं की बाती, सामान की बाती महिलाओं को भी लूट लिया जाता था।
महिला के अगर बच्चे हैं तो भी उस महिला से शादी कर ली जाती थी। एक प्रथा और भी थी कि महिला के अगर पति की डेथ हो गई है तो उस महिला का जो सौतेला बेटा है वो अपनी मां से शादी कर लिया करता था। मतलब महिला का बेटा अपनी मां से भी शादी कर लिया करता था। ये जो कबीले होते थे बहुत बर्बर होते थे, कच्चा मांस खा लिया करते थे। और ये हम देखते हैं परंपरा, ये प्रथा आगे भी चलकर रही कि जब चंगेज खान की सेना दूर दूर तक जाती थी अपना राज्य का विस्तार करने के लिए, घोड़े पर ये लोग सैकड़ों किलोमीटर की यात्रा किया करते थे। तो घोड़े पर जहां बैठे रहते थे वहां नीचे ये मांस रख लिया करते थे, कच्चा मांस, उसकी वजह से वो सॉफ्ट हो जाता था, उस कच्चे मांस को खा लेते थे। और अगर खाने के लिए इनके पास में मांस उपलब्ध नहीं है तो जिस घोड़े पर ट्रेवल करते थे उसी घोड़े की गर्दन में थोड़ा सा कट लगाते थे ताकि घोड़ा भी नहीं मरे और इनका भी पेट भर जाए। तो गर्दन, उसकी गर्दन में थोड़ा सा कट लगाते थे, वहां से खून निकालकर उसमें पानी मिलाकर और फिर पी लिया करते थे। तो बहुत बर्बर लोग थे, कबीलाई लोग थे। ये इस प्रकार की वहां सामाजिक व्यवस्था थी। और मंगोलिया कहां है, किस प्रकार की भौगोलिक व्यवस्था है, ये इतना आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इन कबीलाई लोगों में एक प्रथा और हुआ करती थी, सेवा प्रथा। नाम सेवा प्रथा नहीं था, कुछ कुछ हम ये तुलना कर सकते हैं इस प्रकार से, जैसे राजस्थान में हम ये देखते हैं एक जनजाति है गरासिया जनजाति। गरासिया जनजाति में एक प्रथा होती है सेवा प्रथा, कि कोई लड़का है अगर उसको शादी करनी है, शादी के कई अलग अलग प्रकार हैं, मोर बांदिया है, तानना है, पहरावना है, मेलबो है, खेवण है। उसी में एक प्रथा और होती है सेवा प्रथा, कि कोई लड़का अगर उसको शादी करनी है तो वो कुछ समय लड़की के घर पर रहेगा, जिस लड़की से शादी करनी है उसके घर पर, वहां पर सेवा करेगा। मतलब सरल सी भाषा में समझाऊं तो बर्तन, भांडे, झाड़ू, पोंछे, समझाने के लिए कह रहा हूं, ये सारे वहां काम करेगा। लड़की के परिवार वाले राजी हो जाएंगे, बोले छोरा तो काम करता है बढ़िया, तो वो शादी करा देंगे उस लड़की की उससे। तो कुछ कुछ आप समझ सकते हो कि इसी प्रकार की प्रथा वहां पर भी थी। लड़का लड़की के घर पे जाके काम किया करता था और वो खुश हो जाते तो अपनी लड़की की शादी उस लड़के से करा दिया करते थे, जैसे चंगेज खान ने भी किया था। और बोरते, जिस लड़की से शादी हुई थी, पहली जो शादी हुई थी उसका नाम था बोरते, वो चंगेज खान की पहली पत्नी थी। क्लियर है इतनी बात, सामान्य जानकारी मिल गई। तो अब इतिहास को शुरू करते हैं। बात है ग्यारह सौ इकसठ बासठ ईस्वी के लगभग की। उस समय एक कबीला, जो बहुत सारे कबीले थे, उन्हीं कबीलों में से एक कबीला मंगोलिया में दक्षिण से और उत्तर दिशा की तरफ जा रहा था। यह कबीला था मर्कित। अलग-अलग कबीले थे, उन्हीं कबीलों में से एक कबीला था मर्कित। अब इस कबीले के लोग जब ट्रेवल कर रहे थे तो पास ही एक दूसरा कबीला था। उस दूसरे कबीले का सरदार था यशुगी, वो इनको देख रहा था और यशुगी ने इन कबीले के लोगों पर हमला कर दिया, पुरुषों को मारा, जो बचे हुए थे वो भाग गए, भागकर अपनी जान बचा ली। इस कबीले को लूट लिया गया, पशुओं को लूटा और महिलाओं को लूट लिया गया। इन्हीं महिलाओं में से एक महिला थी होलन। उस महिला के पास में पहले से एक बच्चा था।
तो यशुगी ने उस महिला के साथ में, होलेन के साथ में शादी कर ली और यशुगी और होलेन की एक और संतान हुई जिसका नाम रखा गया तेमुजिन। और तेमुजिन के बारे में यह भविष्यवाणी हुई, जब इसका हाथ वाथ दिखाया गया, जिस प्रकार से भी ये लोग भविष्यवाणी कराया करते थे, तो ये भविष्यवाणी हुई कि साहब आगे चलकर ये जो बालक है ये बहुत बड़ा शासक बनेगा। और हम ये देखते हैं 1206 ईस्वी में वही बालक तेमुजिन आगे चलकर चंगेज खान के नाम से शासक बना। खैर, तेमुजिन अब बड़ा हो रहा था। जब 9-10 साल का हुआ तो तेमुजिन के पिता यशुगी की हत्या कर दी गई। एक कबीले के लोग थे तातार कबीले, तो तातार कबीले के लोगों ने धोखे से यशुगी को जहर दिया और जहर देने से यशुगी की मृत्यु हुई। अब जब अपने बाप की मृत्यु हुई, तेमुजिन के पिता की मृत्यु हुई, तो उसके बाद फिर तेमुजिन को जीवन में असली संघर्ष करना पड़ा और यही वो संघर्ष था जिसकी वजह से यह साधारण सा बालक, जिसकी कभी राजा बनने की इच्छा नहीं थी, वो आगे चलकर एक बहुत बर्बर और क्रूर शासक बन गया। जब यशुगी की मृत्यु हुई तो इनके कबीले के जो लोग थे वो इनको छोड़कर चले गए, असहाय छोड़कर चले गए। क्यों? क्योंकि इनके कबीले में एक तो महिला होलेन, इसके अलावा उसके बेटे, दो तो सगे बेटे, एक तो तेमुजिन, एक बेलप्ताई, इसके अलावा सौतेला बेटा भी था जिसका नाम था बेगैरत, बहुत ही बेगैरत आदमी था। अब समस्या यह थी कि जब यशुगी की मृत्यु हो गई तो होलेन का जो सौतेला बेटा था वो अपनी माता से शादी कर सकता था और यह बात तेमुजिन को मंजूर नहीं थी, इसलिए तेमुजिन ने अपने सगे भाई के साथ में मिलकर, जब ये 10 साल का था तो 10 साल की उम्र में अपने सौतेले भाई बेगैरत की हत्या कर दी। लेकिन खैर अभी भी पालन पोषण में तो दिक्कत थी क्योंकि कबीले के लोग तो छोड़कर चले गए थे, तो ये आसपास में शिकार किया करते थे, जो भी जानवर मिल गया, चूहे मिल गए, उनको पकड़ते थे और पकड़कर ये खा जाया करते थे, कच्चा ही खा लिया करते थे। अब एक बार तेमुजिन जब शिकार करने के लिए गया तो ताईचूड़ के कबीले के जो लोग थे उन्होंने तेमुजिन को पकड़ लिया और पकड़ने के बाद अपने यहां पर छह साल तक बंदी बनाए रखा। काम कराते, खाने को दे देते और बंदी बनाए रखते। मतलब अगर आप तुलना करो तो कुछ कुछ इस प्रकार की प्रथा थी, जैसे हम ये देखते हैं बेगार प्रथा बहुत जगह देखने को मिलती है कि काम करा लिया जाता है, काम के बदले में खाना दे दिया जाता है और कई बार तो बांध कर रख लिया जाता था कि भैया काम करो और यहीं पर रहोगे, केवल आपको खाने के लिए चाहिए, खाने के लिए दे दिया जाएगा। तो तेमुजिन को भी ताईचूड़ के कबीले के लोगों ने बंदी बना लिया था छह साल तक और यही बेगार कराया करते थे। एक दिन जब मौका मिला तो तेमुजिन वहां से भागा। ये कबीले के लोग भी तेमुजिन के पीछे पीछे, तेमुजिन आगे भागकर और एक पहाड़ के ऊपर चढ़ गया। ये पहाड़ था बुरखान खारदुन। ध्यान रखना, ये जो लोग थे, ये मंगोलिया के उस समय कबीलाई जो लोग थे, ये प्रकृति पूजक होते थे, प्रकृति की पूजा किया करते थे। तो तेमुजिन उस पहाड़ पर चढ़ गया, बड़ा पवित्र पहाड़ उसको माना गया। वहां पर तीन से चार दिन तक वो बैठा रहा, भूखा प्यासा।
इस इंतजार में कि इस कबीले के लोग कब वापस जाएं और कब मैं वापस पहाड़ से नीचे उतरूं। तीन चार दिन बाद जब उसको विश्वास हो गया कि वो कबीले के लोग चले गए होंगे, तो तेमुजिन वापस उतरा और उतरकर उसको ध्यान आया कि मैंने सेवा की थी एक लड़की के घर पर जाकर। वही सेवा प्रथा जो मैंने आपको बताया, वहां सेवा प्रथा नहीं बोलते थे, मैंने तुलना करते हुए आपको समझाने की कोशिश की है। तो तेमुजिन उस लड़की के घर पर गया। उस लड़की के पिता ने तेमुजिन की शादी कर दी अपनी बेटी के साथ में। वो इसकी पत्नी थी बोरते, जो इसकी पहली पत्नी थी। अब लेकिन तेमुजिन को यह पता था कि अगर मुझे जिंदा रहना है तो मुझे किसी ना किसी से अपने लिए रक्षा की मांग करनी पड़ेगी, वरना मुझे छोड़ेंगे नहीं, किसी भी कबीले के लोग मुझे छोड़ेंगे नहीं। तेमुजिन को याद आया, बोले मेरे पिता के एक फ्रेंड थे और उनका नाम था ओंग खान। वो एक बहुत बड़े कबीले के सरदार थे, सरदार की वजह से खान नाम था ओंग, तो ओंग खान। तेमुजिन ओंग खान के पास में गया, बोला माई बाप मेरी रक्षा करो, मेरे पर अलग अलग कबीले के लोग आक्रमण करते हैं, हमला करते हैं, मेरी जान आप बचा लो। ओंग खान ने कहा बिल्कुल, तुम्हारे पिता मेरे मित्र थे, मैं तुम्हारी जान बचा लूंगा, तुम एक काम करो, मेरी सेना में शामिल हो जाओ और सेना का नेतृत्व करो। तो तेमुजिन ने मना कर दिया कि मुझे सेना का नेतृत्व नहीं करना है, एक साधारण सी लाइफ मुझे जीनी है, आप केवल मेरे और मेरे परिवार की रक्षा कर लो। तो यहां से तो ये पता चलता है कि तेमुजिन की एक शासक बनने की इच्छा नहीं थी। ओंग खान ने कहा कि ठीक है, मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, लेकिन बाद में एक कबीले के लोगों ने, मरकित कबीले के लोगों ने, मरकित कौन से, जिस कबीले से तेमुजिन की माता हुआ करती थी, उसी कबीले को तेमुजिन के पिता ने लूटा था, उसी कबीले के लोगों ने, मरकित कबीले के लोगों ने तेमुजिन पर हमला किया। तेमुजिन को भागकर अपनी जान बचानी पड़ी। तेमुजिन की पत्नी को बंदी बना लिया गया और पत्नी को और मवेशियों को मरकित कबीले के लोग लूटकर अपने साथ में ले गए। तेमुजिन को समझ में आया कि यहां जीना इतना आसान नहीं है। तेमुजिन वापस से ओंग खान के पास में गया और ओंग खान की इस बात को इस बार स्वीकार कर लिया कि ठीक है, मैं आपकी सेना में शामिल हो जाता हूं और सेना का नेतृत्व करता हूं, लेकिन आप मेरी सहायता करो। किसके विरुद्ध? मरकितों के विरुद्ध। क्यों? क्योंकि उन्होंने मेरी पत्नी को लूट लिया है, मेरी पत्नी को लूट कर लेकर चले गए हैं। तो ओंग खान ने सहायता की और इस सेना की सहायता से मरकितों पर फिर से हमला बोला गया और अपनी पत्नी को छुड़ा लिया गया। यहां पर लेकिन जब तेमुजिन उसके पास में गया, ओंग खान के पास में, तो यहीं पर तेमुजिन की एक व्यक्ति से मुलाकात हुई और यह व्यक्ति था जमोका। जमोका और तेमुजिन ने कभी एक दूसरे का खून पिया था, एक दूसरे के हाथ में कट लगाकर एक दूसरे का खून पिया था और खून पीने के बाद ये एक दूसरे के रक्त बंधु बन गए थे। रक्त बंधु का मतलब रक्त भाई। और उस समय ये वाला जो रिलेशन होता था ये सगे भाइयों के रिलेशन से भी बढ़कर होता था। तो जमोका भी ओंग खान, ओंग खान की सेना में सेनापति, तेमुजिन भी ओंग खान की सेना में सेनापति, लेकिन दोनों के मध्य में कहीं ना कहीं एक खटास थी। खटास ये थी कि तेमुजिन उस महिला का बच्चा था जिस महिला को लूटा गया था, और जिस महिला को लूट कर शादी की गई थी उससे उत्पन्न संतानों को काली हड्डी का कहा जाता था। काली हड्डी का मतलब नीची जाति का। और जमोका जो था ये एक साधारण महिला का बच्चा था, मतलब एक राज परिवार की महिला का बच्चा था, तो ये सफेद हड्डी का कहलाता था। तो भले ही दोनों एक दूसरे के रक्त बंधु बन गए, लेकिन जमोका के मन में यह था कि मैं श्रेष्ठ हूं क्योंकि मैं सफेद हड्डी का हूं, ये नीचा है क्योंकि ये काली हड्डी का है। तेमुजिन जो है ये सेना में योग्यता को महत्व दिया करता था कि आप सफेद हड्डी के हो या काली हड्डी के हो, अगर आप में योग्यता है तो आपको सेना का जो भी संबंधित टुकड़ी है या मोर्चा है उसका नेतृत्व दिया जाएगा। लेकिन जमोका इस बात से नाराज रहता था और टोका करता था कि आप इन लोगों को सेना में उच्च पदों पर नहीं बैठा सकते, केवल सफेद हड्डी के लोगों का ही उच्च पदों में नियुक्ति की जा सकती है। इस बात को लेकर जमोका और तेमुजिन में ठन गई। जमोका वापस चला गया, सेना को छोड़कर अपनी सेना तैयार की और चंगेज खान की सेना पर हमले करने शुरू किए। अब सवाल यह है कि ओंग खान ने बीच बचाव क्यों नहीं किया? ओंग खान स्वयं यह चाहता था कि दोनों के मध्य मध्य मनमुटाव रहे, क्योंकि दोनों अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो मेरी कुर्सी को लात मार देंगे, तो दोनों के मध्य मनमुटाव हमेशा रहना चाहिए। तो यहां पर जमोका और चंगेज खान दोनों के बीच में ठन गई और जमोका ने लगातार चंगेज खान के कबीले पर लगातार हमले करने शुरू किए। और एक बार मौका आया जब जमोका ने तेमुजिन के कबीले पर हमला किया। तेमुजिन कबीले में नहीं था, तेमुजिन के 30 सैनिकों, सैनिकों को बंदी बना लिया गया और उनको जिंदा पानी में उबाल दिया गया और उबालकर खुले में पटक दिया गया कि जब तेमुजिन आए तो अपने सैनिकों की इस दुर्दशा को देखे। तेमुजिन जब गया तो उसका क्रोध भड़क उठा कि किस प्रकार से मेरे 30 सैनिकों को कितनी बर्बरता से मारा गया। तेमुजिन ने अब क्या किया, अलग-अलग कबीलों से संपर्क करना शुरू किया, उन कबीलों को अपने यहां पर नौकरी देना शुरू किया कि तुम आओ मेरी सेना में भर्ती हो जाओ, या तो तुम मेरी सेना में भर्ती हो जाओ, दो ऑप्शन है, या तो मेरे मित्र बन जाओ, मित्र नहीं अगर बनते हो तो मैं तुम्हारे ऊपर हमला कर दूंगा। वो इसके साथ शामिल होने लगे। इसने सबको महत्व दिया, बराबरी का महत्व दिया, कोई सफेद हड्डी का नहीं, कोई, कोई काली हड्डी का नहीं, अगर आप योग्य हो तो आपको सेना में उच्च पद मिलेंगे। इसने एक नई सैन्य व्यवस्था भी शुरू की और इस प्रकार की व्यवस्था हम देखने को आज हमको देखने को मिलती है। दस जो सैनिक होते थे उनकी एक टुकड़ी बनाई, ऐसी ही दस टुकड़ियों को मिलाकर एक कंपनी बनाई, ऐसी ही दस कंपनियों को मिलाकर एक बटालियन बनाई और ऐसी ही दस बटालियन को मिलाकर एक रेजिमेंट बनाई। तो इसी प्रकार की एक व्यवस्था हम आज देख, हमको आज देखने को मिलती है। इस प्रकार की एक व्यवस्था बनाई, अपनी सेना को स्ट्रॉन्ग किया, स्ट्रॉन्ग करने के बाद जमोका पर हमला किया। जमोका अपनी जान बचाकर भागा, जमोका को पकड़ लिया गया और तेमुजिन के सामने पेश किया गया।
तेमुजिन ने फिर एक मौका दिया। वैसे यह चीज हम बार बार देखते हैं कि चंगेज खान या तेमुजिन ने जहां जहां पर हमले किए थे वहां पर यह एक मौका जरूर देता था, एक अवसर देता था, और जब सामने वाला उस अवसर को चूक जाता था तो उसके बाद ये जो हमला करता था इतना बर्बर होता था, और उस बर्बरता को एक स्ट्रेटेजी के तहत अपनाया जाता था ताकि जहां पर यह हमला करे वहां का शासक पहले ही सरेंडर कर दे कि ठीक है हम आपका विरोध नहीं कर रहे हैं, वरना हम बर्बरता कर सकते हैं। तो बर्बरता के कारण ज्यादातर शासक पहले ही सरेंडर कर दिया करते थे। तो तेमुजिन के सैनिकों ने जमोका को पकड़ लिया। जमोका को इसने एक अवसर दिया कि मैं सारी चीज भुला दूंगा, आ जाओ मेरी सेना में शामिल हो जाओ। जमोका ने मना कर दिया, लेकिन जमोका ने कहा कि मैं तेरा रक्त बंधु हूं, इसलिए मेरी यह प्रार्थना है कि मुझे एक सम्मानजनक मौत देना। तो तेमुजिन ने उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी, उसका रक्त जमीन पर नहीं गिरने दिया और उसको सम्मानजनक तरीके से मारा। और आगे चलकर हम ये देखते हैं 1206 ईस्वी में यही तेमुजिन चंगेज खान के नाम से शासक बन गया। 1227 ईस्वी के लगभग तक रहा। खैर इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद।